पाकिस्तान जानबूझ के फंसा रहा है भारतीय लड़कियों को। अंजू के बाद राजस्थान से अब एक और लड़की पाकिस्तान के लाहौर के लिए रवाना हुई। अंजू को फेसबुक से तो इसको इंस्टाग्राम से फंसाया। आपके घर में भी लड़कियाँ सोशल मीडिया का इस्तेमाल करती हैं तो अब हो जाइए सतर्क। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप चलाना आप पाकिस्तान का रास्ता तय कर सकता है। अंजू तो फिर भी उम्र में बड़ी थी, लेकिन ये लड़की तो मात्र सत्रह साल की थी। अंजू के बाद पाकिस्तान अब भारत से नाबालिग और कुंवारी लड़कियों को फंसा रहा है। पाकिस्तान की नापाक साजिश का हुआ बड़ा पर्दाफाश, अब मोदी सरकार लेगी बड़ा एक्शन। अंजू भी राजस्थान से थी और ये लड़की भी। राजस्थान की अंजू भी लाहौर गई है और ये लड़की भी लाहौर जाने के लिए रवाना हुई थी, लेकिन शायद इस लड़की और परिवार वालों की किस्मत अच्छी थी। पाकिस्तानी साजिश का शिकार होने से पहले ही हो गया खुलासा। उम्र मात्र सत्रह साल, पासपोर्ट वीज़ा तक नहीं और निकल पड़ी पाकिस्तान के रास्ते। पाकिस्तानी लड़के ने इंस्टाग्राम से किया ब्रेन वॉश, परिवार वालों को कानों कान तक खबर नहीं। जब से सीमा हैदर पाकिस्तान आई तब से पाकिस्तान और भारत के बीच में एक ही मुद्दे पर खबर का सिलसिला जारी है, लेकिन सीमा हैदर के बाद राजस्थान की अंजू पाकिस्तान जाकर नसरुल्लाह से शादी करके इस्लाम कबूल लेती हैं। लोग सीमा हैदर को भी भूलकर अंजू की चर्चा करने लगते हैं, लेकिन अब एक और नया खुलासा सामने आ रहा है। राजस्थान की सीकर की रहने वाली मात्र सत्रह साल की एक और नाबालिग लड़की को पाकिस्तान में फंसाया। इंस्टाग्राम के जरिए उसका भी ब्रेन वॉश किया गया, इसे लाहौर बुलाया गया। कच्ची उम्र की ये लड़की भी फंसती गई पाकिस्तानी लड़के के जाल में, निकल पड़ी अपना घर छोड़कर पाकिस्तान के लाहौर के लिए। राजस्थान सीकर से ये जयपुर के एयरपोर्ट तक आ गई और पाकिस्तान की फ्लाइट पकड़ने के लिए तैयार हो गई, लेकिन लड़की और उसके परिवार वालों की किस्मत अच्छी थी क्योंकि दोपहर दो बजे जब जयपुर एयरपोर्ट आकर पाकिस्तान के लिए टिकट मांगती है, एयरपोर्ट स्टाफ ने पहले तो इसे मजाक समझा, लेकिन उसके बाद उसने बताया कि मैं तो पाकिस्तानी हूँ, अपने बुआ के साथ तीन साल पहले भारत आई थी और अब वापस जा रही हूँ पाकिस्तान अपनी बुआ से मिलने। इतना झूठ बोल दिया मात्र सत्रह साल की लड़की ने। पाकिस्तान जाने का नशा और इंस्टाग्राम के प्यार का भूत कुछ इस कदर सवार था उसके सर पर। लेकिन एयरपोर्ट स्टाफ की सूझबूझ और समझदारी के चलते लड़की को पाकिस्तान में फंसने से पहले ही रोक लिया गया। लड़की से पूछा गया तो उसने बताया कि पाकिस्तान में लाहौर के पास इस्लामाबाद में रहने वाली है, लेकिन एयरपोर्ट पे पुलिस कर्मचारियों को शक हुआ तो लड़की को डराया, धमकाया और सच उगलवाया तो उसने बताया कि वह सिकरपुर में माधीपुर में रहने वाली है। करीब एक साल पहले से इंस्टाग्राम में उसकी दोस्ती एक पाकिस्तानी शख्स असलम से हुई थी। लड़की ने यह भी बताया कि उसके स्कूल की और भी दोस्त असलम की दोस्त हैं।
अपने घेरे में लिया, उनके बाद और सीमा हैदर के बाद अब।
यह देखिए, इसका मतलब असलम ने एक लड़की को नहीं फंसाया बल्कि उसकी स्कूल की और भी लड़कियों को फंसा रखा है। असलम ने ही लड़कियों को झांसा दिया और सिखाया कि एयरपोर्ट पे क्या बोलना है। पुलिस ने लड़की का मोबाइल को भी सील कर लिया और उसके घर वालों को सूचित किया गया।
इसमें यह भी पता चला कि लड़की के पास कोई भी वीज़ा पासपोर्ट नहीं था, फिर भी पाकिस्तान के लिए निकल पड़ी। पुलिस का कहना है कि यह हनी ट्रैप है। लड़की का आरोपी ने ब्रेन वॉश किया। असलम ने इस लड़की के दिमाग को कुछ इस तरह से घुमाया कि लड़की पाकिस्तान जाने के लिए मजबूर हो गई। घर से केवल ढाई सौ रुपए लेकर जयपुर एयरपोर्ट पहुंच गई। हो सकता है अंजू भी किसी इसी तरह की साजिश का शिकार हुई हो और जब वह पाकिस्तान पहुंची तो उसका ज़बरदस्ती निकाह करवाया गया हो, धर्म परिवर्तन कराया गया हो। असलियत कौन जानता है। आप भी अपने बच्चों को फेसबुक, इंस्टाग्राम चलाते समय सावधान रहने के लिए बोले और वह क्या कर रहे हैं सोशल मीडिया पे इस बात की निगरानी रखें। ऐसी तमाम खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे फेसबुक।